दिल्ली की आजाद पूर सबजी मंडी में हालात कुछ ऐसा ही ब्यान कर रहे है जो प्याज कुछ दिनों पहले थोक में 15-17 रूपे में मिल रहा था अब वही प्याज 30-33 रूपे मिल रहा है और मंडी के अंदर फुट कर कदाम 40 पहुच गया यही प्याज लोगों के पिसान को 10 रूपे किलो अपने करसे देना पड़ गया पिसान ने प्याज नहीं कंप होई थी तिक तो 50% बजाई के लिए और उपर बरसादन उसां कर दिया यह कारण है तेजी 2-3 सार बढ़ आती है को कुदत ने कारण पड़ता है यह कारण तेजी कुदत ने का बात है य आजाद पूर मंदी के आड़तियों का कहना है कि पीछे से फसल की आवकम होने और बारिश में फसल खराब होने की वज़े से दामों में बड़ उत्री हुई है साथ ही इस साल भारत से एक सपोर्ट भी पहले से ज़्यादा हुआ यह भी दाम बढ़ने की एक वज़े है अहरती में प्याज के दाम जो अभी कुछ दिन पहले तक 15 से 16 रूपे थे उसमें अब दो गुन्ने की बड़ा उत्री हुई है आजादपूर मंदी में प्याज आहरत में थोक 35 रूपे तक पहुच गया है और आजादपूरा मंदी के व्यापारियों की माने तो आने वाले यहाँ तोड़ी सच्ती मिलेगी प्याज है लेकि यहाँ पता चला कि यहाँ इतनी महँगी है धिर यहा पांच किलो लेना है अब दाइज किलो कि एक सो साँट रूपे सटा रूपे दो तो तो udah की तो और ने प्हले ले आज़े तो पहले किकना ले थे पले तो 120 रूपे का हमारी टीम ने आजाद पुर्म अंडी में ही फुट कर बाजार का जायजा लिया तो यहां लोग प्याज के बड़े हुए दामों से परिशान मिले उनका यही कहना है कि प्याज के दामों ने उनकी दिक्कते और भी बढ़ा दी है आजाद पुर्म अंडी के अंदर फुट कर बाजार में जो प्याज 20 रूपय था वो बढ़कर 40 रूपयों तक पहुँच गया है